के बयान का समर्थन किया है। मुख्यमंत्री साय ने पूर्व पीएम के बयान की निंदा की है। देश में करोड़ों ओबीसी, एससी, एसटी रहते हैं, सबको अधिकार है, देश सबका अधिकार देश के संसाधनों पर है। देश के सामने ये बात लाकर प्रधानमंत्री अच्छा कर रहे हैं। ये दरअसल उनके उस बयान, प्रधानमंत्री के उस बयान का जिक्र कर रहे हैं जिसमें उन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह के बयान का रेफरेंस लिया था।
जब देश में यूपीए की सरकार थी और मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने एक बयान दिया था कि इस देश के संसाधन पर अल्पसंख्यकों का पहला अधिकार होगा। मैं इस बयान की निंदा करता हूं, काहे कि ये देश में अल्पसंख्यकों के अलावा करोड़ों करोड़ों की संख्या में S T, S C, O B C, general के लोग भी रहते हैं और सब देश के लिए चिंता करते हैं, देश के विकास के लिए चिंता करते हैं। तो सबका अधिकार देश के संसाधन में है और तत्कालीन प्रधानमंत्री का बयान की उसमें पहला हक अल्पसंख्यकों का होगा, ये उनका बयान बिल्कुल गलत है। और एक।
और अभिषेक हमारे साथ, news eighteen एडिटर, इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अभिषेक, बयान पर साय ने कहा, बयान पर एक रिएक्शन कहा जा सकता है, देश के सामने लाकर पीएम अच्छा कर रहे हैं। जी अभिषेक,
बिल्कुल, देखिए प्रधान प्रधानमंत्री के बयान के बाद से जो उन्होंने दिया उसके बाद से सियासत गरमाई हुई थी। कांग्रेस इस पे लगातार अटैक कर रही थी। उसी रेफरेंस में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने ये बयान दिया है। उन्होंने फिर से याद दिलाने की कोशिश की है कि यूपीए गवर्नमेंट के समय मनमोहन सिंह ने जो अल्पसंख्यकों वाला बयान दिया था कि अल्पसंख्यकों का पहला अधिकार है, तो उसका उन्होंने काउंटर करते हुए कहा कि ये गलत बयान था। उन्होंने फिर से उस बात को कहा कि वो गलत बात थी, मैं उसकी निंदा करता हूं और S C, S T, O B C और जो जनरल है वैसे वर्ग के लोग भी यहाँ पर रहते हैं, तो सभी का यहाँ पर अधिकार है, ये मुख्यमंत्री ने यहाँ पर कहा है। और प्रधानमंत्री का धन्यवाद भी किया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने सही काम किया, उस बयान को यहाँ पर याद दिलाकर मैं उनको इस बयान के लिए धन्यवाद देता हूँ। तो देखिए, चुनावी समय है और चुनावी समय में इस प्रकार के बयान बहुत आना अच्छी बात है, लेकिन एक बात जरूर है कि प्रधानमंत्री के उस बयान के बाद से उनके भाषण की चर्चा पूरे देश भर में हो रही है और भाजपा जहां इसका समर्थन कर रही है, वहीं कांग्रेस प्रधानमंत्री के इस बयान की निंदा कर रही है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका बातचीत, जानकारी और विश्लेषण के लिए।
इधर चुनावी सीजन में बुरहानपुर में हथियारों का जखीरा बरामद हुआ है। डेढ़ लाख की दस अवैध देसी पिस्टल जब्त हुई हैं। खकनार थाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। दिल्ली के आरोपी को घेराबंदी कर दबोचा गया। पाचौरी से हथियार खरीद कर यह जा रहा था, तभी इसे पकड़ लिया गया। हालांकि दो आरोपी फरार हो गए। इनकी तलाश पुलिस इनकी तलाश कर रही है। तीन पर आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज है। और रायसेन में एस एस टी पॉइंट पर बड़ा एक्शन लिया गया है। कार से साढ़े चार लाख रुपए नकद बरामद हुए हैं। बीस हजार पांच सौ रुपए के गुटखे के कूपन बरामद हुए हैं। व्यापारी पवन यादव से बरामदगी हुई है। गंजबासौदा से भोपाल ये जा रहे थे। इनसे दस्तावेज मांगा गया, चूंकि पचास हजार रुपए से ज्यादा की रकम नहीं ले जाई जा सकती, जेवरात नहीं ले जाए जा सकते, और अगर ले जाना है तो लाने का और कहां कहां से लाया जा रहा है और कहां ले जाया जा रहा है, वाजिब रीजन होना चाहिए। खबर मनेन्द्रगढ़ से, जहां अतिक्रमण पर बुलडोजर चला है। पांच एकड़ जमीन से बेजा कब्जा हटाया गया। जे सी बी की मदद से अतिक्रमण को हटाया गया। भारी संख्या में पुलिस बल भी मौजूद रहा ताकि कोई अप्रिय स्थिति ना बने। चैनपुर में मनेन्द्र रायसेन के चैनपुर में ये राजस्व विभाग ने बड़ी, माफ कीजिएगा, मनेन्द्रगढ़ मनेन्द्रगढ़ के चैनपुर में राजस्व विभाग ने बड़ी कार्रवाई की। खबर रायपुर से, जहां भाटा गांव में एक एम्बुलेंस में आग लग गई। स्वास्थ्य केंद्र में ये एम्बुलेंस रखी हुई थी और आग लगी, देखते ही देखते फैलती चली गई। आग ने पूरी एम्बुलेंस को अपनी चपेट में ले लिया। आग लगने की वजह अब तक साफ नहीं हो पाई है। इधर बालाघाट में तीन सगे भाइयों पर आसमानी बिजली गिरी, दो भाइयों की मौत हो गई जबकि एक गंभीर रूप से झुलस गया है। इसे सिविल अस्पताल लांजी में भर्ती किया गया है। लांजी क्षेत्र के वारी गांव की यह घटना है।
इधर जशपुर में डायलिसिस के दौरान एक मरीज की मौत हो गई। पत्थलगांव सिविल अस्पताल में मरीज की मौत हुई और फिर परिजन नाराज हो गए। उन्होंने लापरवाही का आरोप लगाया, सड़क पर शव रखकर प्रदर्शन भी किया। इस बात की जानकारी विधायक को लगी। विधायक गोमती साय मौके पर पहुंची। बत्ती गुल होने से डायलिसिस नहीं हो पाया, जनरेटर भी खराब था। इधर प्रधानमंत्री मोदी chhattisgarh के दौरे पर आने वाले हैं। तेईस और चौबीस अप्रैल को chhattisgarh में ही प्रधानमंत्री रहेंगे। रायपुर में कई मार्गों पर ट्रैफिक व्यवस्था बदली रहेगी। ट्रैफिक पुलिस ने लोगों से अपील की है कि ट्रैफिक में किए गए बदलाव का पालन करें। इतना ही नहीं, चौदह से ज्यादा फ्लाइट्स भी इसके चलते प्रभावित हो सकती हैं। chhattisgarh में जारी लोकसभा चुनाव के बीच कांग्रेस को एक और झटका लगा है। दुर्ग में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता लक्ष्मण चंद्राकर की पत्नी शैलजा चंद्राकर ने आज बीजेपी का दामन थाम लिया। jp nadda की मौजूदगी में उन्होंने पार्टी में प्रवेश किया।
कि वासुदेव चंद्राकर की बहू जो है शैलजा चंद्राकर आज बीजेपी प्रवेश कर चुकी हैं। सीधा उनसे बातचीत करेंगे। मैडम, कांग्रेस का परिवार और अब बीजेपी का दामन,
आ, सर, ससुराल कांग्रेस का है, मायका तो सनातन मोदी जी का है। क्योंकि जब समझ नहीं थी तो नेचुरली मैं तो वैसे संघ परिवार से हूँ। मेरे दादाजी पांडुरंग जी पंत, जिनका इंदिरा जी ने भी बहुत सम्मान किया कि the best cashier रहे हैं पांडुरंग पंत, उनके नाम से अभी भी नागपुर के रेशम बाग में एक जो हाउस बना हुआ है अभी भी। तो मैं उस विचारधारा की तो शुरू से हूँ।
लेकिन लंबे समय से कांग्रेस में परिवार जुड़े और उसके बाद में वर्षों के बाद में आपने
आ, नहीं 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 मैं नहीं नहीं जब मोदी जी ने अपना कार्य शुरू किया तो मैं उनकी तो एकदम मुरीद हो गई कि यस, क्योंकि मैं आध्यात्म से हूँ और ऐसा चाहती हूँ, ऐसा होना चाहिए। पाँच साल पहले भी मैं चाहती थी मैं प्रवेश करूँ, मतलब पाँच साल पहले या अभी की सरकार जो
मैंने अभी प्रभाव ज़्यादा दिखा मोदी जी का।
नो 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 उस समय मेरा होने नहीं दिया गया, किसी बड़े नेता के कारण नहीं हुआ।
अच्छा,
मुझे नहीं पता क्यों नहीं होने दिया, क्योंकि मैं एक आम आदमी की तरह प्रवेश चाहती थी, होने नहीं दिया गया। अब क्यों मुझे नहीं पता।
तो देखिए, शैलजा चंद्राकर थी जो बता रहे थे कि, कि पाँच साल पहले ने भी ये बीजेपी में आने थी आने वाली थी, लेकिन वो आ नहीं पाई थी, लेकिन अब आई हैं और निश्चित रूप से इनका ये कहना है कि आने वाले समय में जो देश है वो मोदी जी के नेतृत्व में तरक्की करेगा। News eighteen chhattisgarh के लिए दुर्ग से मिथिलेश ठाकुर।
देवास के प्रसिद्ध कबीर भजन गायक कालूराम बामनिया को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कालूराम बामनिया को पद्मश्री देकर सम्मानित किया। इसके अलावा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती को भी कला के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया। चौबीस अप्रैल को प्रधानमंत्री मोदी भोपाल में एक रोड शो करेंगे। प्रधानमंत्री के रोड शो को लेकर बीजेपी की तैयारियां तेज हो चली हैं। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने रोड शो के पूरे रूट का जायजा लिया। इस दौरान पुलिस और प्रशासन के आला अधिकारी मौजूद रहे। जबलपुर के बरगी में बाइक सवार की स्टंट करते हुए हादसे में मौत के बाद पुलिस प्रशासन जागा है और बाइक पर स्टंट करने वालों की अब खैर नहीं। स्टंट करने वालों के खिलाफ पुलिस कड़ी कार्रवाई करेगी। बाइक चालक का लाइसेंस रद्द करने तक की कार्रवाई होगी। यातायात पुलिस अब स्टंट करने वालों पर कड़ी नजर रखेगी। आपको बता दें इक्कीस अप्रैल का यह वाकया है। एक बाइक स्टंट करने के दौरान युवक की मौत हो गई। इस हादसे के बाद पुलिस ने स्टंटबाजों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। लोकसभा चुनाव के चलते धार पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है और अपराधियों पर शिकंजा कसा गया है। एस पी मनोज कुमार सिंह के निर्देशन में पूरे जिले में कार्रवाई की गई। अलग अलग थाना क्षेत्रों में कार्रवाई करते हुए एक सौ सत्तर स्थायी और अस्थायी, स्थायी और अस्थायी दोनों किस्म के वारंटी गिरफ्तार किए गए हैं। तीन सौ अठारह गुंडे, एक सौ चौंतीस निगरानीशुदा, चौदह जिला बदर बदमाशों को चेक किया गया, प्रभावी कार्रवाई की गई। चौबीस घंटे में आबकारी एक्ट के पैंतीस प्रकरण बनाए गए। कुल छत्तीस आरोपी गिरफ्तार हुए। तीन लाख से ज्यादा की बारह सौ पचास लीटर अवैध शराब भी जब्त हुई।
देखिए, आगामी लोकसभा चुनाव निष्पक्ष और निर्भीक रूप से संपन्न हो सके, इसके लिए हम लोगों ने जितने जिले में अवैध गतिविधियों में लिप्त लोग हैं और जो गुंडे हैं, बदमाश हैं, क्रिमिनल्स हैं, जो चुनाव को प्रभावित कर सकते हैं, उसके लिए हमने पूरी रात कॉम्बिंग गश्त चलाई थी। कॉम्बिंग गश्त में सारे थाना प्रभारी, सभी एस डी ओ पी, सभी सी एस पी।
ग्वालियर में A T M cash filling agency के सिक्योरिटी गार्ड को आचार संहिता में शस्त्र प्रदर्शन महंगा पड़ गया। पुलिस ने गार्ड को राइफल समेत गिरफ्तार किया। दरअसल ग्वालियर देहात हस्तिनापुर डबका निवासी महेंद्र धर्मेंद्र राणा ए टी एम में कैश भरने वाले एजेंसी में सुरक्षाकर्मी का काम करते हैं। धर्मेंद्र ने नौकरी का हवाला देकर आचार संहिता में लाइसेंस लाइसेंसी राइफल जमा करने से छूट हासिल की है, लेकिन रियायत का फायदा धर्मेंद्र रसूख जमाने में उठा रहा था। वो बिजौली गांव में शादी समारोह में बंदूक लेकर शामिल होने पहुंच गया।
यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए।
सतना में प्रचार के रण में उतरे कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस उम्मीदवार के पक्ष में चुनावी सभा की। बिलासपुर में बुलडोजर।